हेलो दोस्तों वल्कम बैक तो आधर नीव फ्रेस वीडियो दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों को ब्लिंकिट डिलिवरी बॉय के बार में पूरे डिटेल में इंफॉर्मिशन देने वालों और पूरा रेट कर्ड को अच्छी तरह से आप लोगों को एक्स्प्ले इंफॉर्मेटिव होगी इंड तक जरूर देखना तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तों सबसे पहले मैं आप लोगों को टाइमिंग के बार में बता देना चाहता हूं तो इसमें बैसिकली दो स्लोट आपको मिलेंगे काम करने के एक सुबहा के छे से लेके दो इस पर लिखा हुआ एक ओडर का मिनिममम आपको 20 रुपय कंपनी देती है लेकिन यह से दो किलिमेटर के हैं तो कंपनी आपको डिस्टेंस पर भी देखना देती है वह मैं आगे आप लोगों को बताऊंगा तो पहले आप लोगों को मैं टार्गेट इंसेंटिव बता देत я ऊसको 32 और अगर आपको याइंसेंटिव करेंगे तो कंपनी 300 पें इंसेंटिव देती है total और 40 करते हैं तो k whiskey आपको 450 पें इंसेंटिव नेधिए total ऊके तो यह है आपका target incentive है और दोस्तो target incentive के बारे में और एक छोड़ा से आप लोगो information देदो कभी कवा Saturday incentive को आपको हो सकता target incentive थोड़ासा ज्यादा मिलें I mean जो यहाँ पे आप लोग का incentive जो दीख रहा है यह सकते थोड़ा सापको ज्यादा मिला सेटरेडे अंसंडे को उसको अद यहां पर दोस्तों आप देख पार होंगे पीक आउर्ट में आपको पांच उपया पर और पर एक्स्ट्रा मिलता है अब पीक आउर्ट से पहला स्लोट में दूसरा स्लोट आपका सामके छे से लेके रात आपको मिलता है तो 2 रुपया 50 पैसा पर किलिमेटर के इसाब से कंपनी आपको वहां पर देते जो कि थुरण से कम है बड़ दुस्तों यहां पर और भी गईसरे आपको बोनस मिलेंगे जो कि एड होने के बाद और यादा हो यादा हो यादा है यहां पर दोस्तों आपने देख पाद हो कि वेट पर यानि कि 10 अब यहां पर कमपनी आपको विनीम मिलती है तो यहां पर यहां पर बोलिए only applicable if you login for 9 hours मतलब आपको 9 घंट पूरा login आवर्स देना होगा तभी आप जाके आपको 350 रुपिया जो minimum guarantee company देती है वो आपको मिलेगे अब यह minimum guarantee कि इस तरह से देती है आपको मैं बता देता हूँ सपोज आप फुल ले काम किया ओके लेकिन आपको उस दिन हो सकता order उतना नहीं मिला कभी गवर ऐसा होता है कि order नहीं मिलता मार्केट में order नहीं होता है सपोज उस दिन आप 9 गंट लॉग इन रहे और सिब धाई सो या फिर तीन रुपिया मैक्सिमम अर्णिंग कर पाए तो उस टेम company आपको 350 रुपिया पूरा पैसा देती है उस दिन की यह होता मिनिमम गारंटी अब दोस्तों यहां पे company आपको एक्ट्रा बोनस भी देती है जैसे कि सपोज आप काम कर रहें और बारी सोड़ी है तो इस टेम पर ओडर आपको 7 रुपिया अर्के एक्ट्रा मिलता है और यदि कोई छुट्टी का देनी है holiday कोई छोटा मोटा भी अगर holiday हुआ तो इस टेम आपको पर ओडर पे 15 रुपिया अर्के एक्ट्रा मिलता है दिन चाहिए जितना भी आप ओडर डिल्वर करते है उसमें 15 रुपिया पर ओडर आपको कंपनी एक्ट्रा देती है और यहां पर आप लोग को विकली बोनस भी कंपनी देती है फूरा विक काम करके आपने 100 प्लस ओडर कंप्लीट कर लिए तो कंपनी वहां पर आपको 500 परचे के इसाब से कंपनी देती है अब दोस्तों यहां पर कुछ अलग चीज़ देखनों को मुझे मिला यहां पर कंपनी आपको पर पैनल्टी फाइंड भी लगाती यदि आप ठीक से काम नहीं करते हैं तो यहां पर आप लोग देख पार रहेंगे रूपेज 300 पर ओडर आप कस्टमर के लोकेशन में जाते हैं और एपलीकेशन से डिलवर मांक कर देते हैं तो इस टेम आपके ऊपर 300 पर पैनल्टी लगा जाता है और अपके ऊपर 50 पर पैनल्टी लगा जाती है जो कि मैं पहली बर देख रहा हूं किसी company तुरो इतना पैसा penalty लग रही है तो कुछीश करना अच्छे से काम करना और customer से अच्छी तरह से politely बात करने कुछीश करना अब बात करने दोस्तों payment का तो दोस्तों यहां पर company आपको weekly-weekly payment करती है सोंबार से लेकर रही है जो आपने काम किया जितना अपने earning किया उसका payment आपको ब्रेसवादवार यानि कि Thursday को payment आते है इवने इन तक payment आयाती ही डारेक आपके bank है अब बात कर लें दोस्तों earning का दोस्तों earning पूरी तरह से प्रिफर करते हैं तो उहां पर आप जॉइन करेंगे तो जया स्यादा पैसे कमा सकते चाहिए किसी भी delivery company में क्यों ना काम कर रहे हो तो order पूरी तरह से करते हैं आपके area के ऊपर ओके अब कुछ-कुछ area ऐसा भी होता जहां पर order का growth उतना अच्छा नहीं होता तो वहां पर आप ज्यादा earning नहीं कर पाए तो अगर estimated earning की बात करें कि यदि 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 ब्लिंकर पर जॉइन करते तो minimum और maximum कितना earning कर पाएंगे जैसे कि दोस्तों जाता भी आपको order मिलते है 30-32 रुपया का भी 35 रुपया का भी order मिलेंगे क्योंकि peak hours में जैसे कि 5 रुपय आपको extra मिलता है फिर 2 किलोमेटर के above जैसे ही आप जाएंगे तो 2 रुपय 50 पैसा है पर किलोमेटर के extra आपको मिलेंगे ओके तो इसलिए मैंने estimated 25 रुपय पकल ल देंगे चाहिए आप किसी भी एरिया में क्यों ना जॉइन कर रहे हो ओके तो साथ दिन अगर आप काम करते तो आपको 3500 रुपय आप इसलिए अर्निंग कर लेंगे और कंपनी आपको weekly बोनस भी देती जो कि 500 है minimum 100 और कंप्रेट करने पर तो 500 और आपको तो इसलिए हो जा जादा आप अर्निंग कर सकते हो ओके यह minimum है अब maximum कितना अर्निंग कर पाओ जैसे कि यहां पर रेट कर में भी है यदि आप 40 order complete कर पाते है पूरे दिन काम करके 25 रुपय अरके तो 1000 रुपीस होता है और इसके लिए company आपको incentive देती है 450 रुपया तो एक दिन का आपको हो ज जाता है 10,150 रुपय प्लस 500 रुपय अलग से आपको bonus भी company देती है तो 10,650 रुपय एक वी का अर्निंग कर सकते maximum बड़ दोस्तों यह इतना आसान नहीं है कि डेली का 40 order complete किया जाए क्योंकि 9 घंटे का timing 9 घंटे का आपका duty hours है और 9 घंटे में 40 order complete करना मतलब हो सकता आपको ठीक से पानी पीने का भी time ना मिला जिहां दोस्तों तो यह काफी ज़्यादा tough हो जाया है लेकिन बहुत सारे ऐसे delivery जो डेली का 40-42 order complete कर भी देते हैं लेकिन वैसे एडिया में अगर आप जॉइन करते है हाई profile एडिया जहां पर high demand order को growth काफी जाता है तो आप कर सकते हो ओ अंतिली लगभग 42,000 से भी ज्यादा earning कर पाएंगे तो अब बात आती है कि इसमें joining कैसे करें तो joining करना भी बहुत ही सिंपल है और दोस्तों आपको बतातूं इसमें joining करने का कोई भी फीस नहीं लेगते है फ्री में आप जॉइन हो सकते हो भी घर बैटा है जिहां दोस्तो तो वह भी 2000 रुपे joining bonus आपको company देती है लेकिन उसके लिए आपको यहां पर referral code यूज करना हुगा यह दिया पर referral code यूज करते है तब जाके आपको वह joining bonus मिलेगा अधरवाइस फिर joining bonus नहीं मिलेगा और जोड़ा सा condition वे जो कि बहुत ही easy है आपको एक हफ्ते के अंदर 100 प referral code यूज करना पड़ेगा जो कि यह वाला जो होड़ा यह आपको referral code यूज करना होगा यह मेरा एक भाई का referral code है जो कि Blinkit में काम करता है आप यह referral code वहाँ पर जब registration करेंगे तो यह आप डाल सकते है ओके तो 24 से लिए 48 घंडे के अंतर जैसे आप फूरा registration complete करेंगे आपका ID भी एक्टिबेट हो जाएगा और वहाँ पर दोस्तो मेनु में आप लोग का एक option मिलेगा assigned store location तो वहाँ पर क्लिक करके आपके area में Blinkit का store कहां पर आप देख सकते address देख सकते location देखके फिर वहाँ पर जाके आप order accept करके फिर काम कर सकते तो दोस्तों यह था पूरा details about Blink के बारे में यह दि आपको फिरी भी लगता है कि कोई चीज मैंने नहीं बता है अगर कोई डाउट हो प्लीज यार कॉमेंट में जरूर पूछ लेना दोस्तों और वीडियो अगर अच्छा लगा इंफॉर्मिटिव लगा तो प्लीज यह लाइक जरूर कर देना आप लोग चल नेक्स्ट और फ्रेस्ट वोडियो को साथ तब तक लिए चाहिंद